हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पे। तो दोस्तों, आप सभी के लिए मैं बताऊंगा कि मैट में जो है ना कौन-कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर होते हैं और किनकी किनकी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है और कौन से चैप्टर ऐसे होते हैं जिनको आप बस कॉन्सेप्ट के थ्रू ही कर लोगे। क्योंकि देखो, मैट में अगर आपको जो हमारा नारा है, जो मैंने अब की नारा जो है लगाया है आप सभी के लिए, जो कि आपको सबको पता है कि अब की बार नब्बे के पार है ना, अब की बार नब्बे के पार, तो ये कैसे आएगा, है ना। ऐसे ही अगर हम लोग नारा लगा दें और इसके ऊपर काम ना करें तो आप लोग बोलोगे अरे ये तो नारा ही लग रहा है, बस इसके ऊपर काम नहीं चल रहा है। तो काम आपको मैं करके दूंगा, आप लोगों को भी थोड़ा अपने से जो है एफर्ट लगाना है, अपने से भी जो है आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे कि आपके पास कोई भी बुक हो, उस बुक से आप प्रैक्टिस कीजिए। मैं आप लोगों को प्रीवियस ईयर करा ही रहा हूँ, और अगर आपको और भी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है तो आपको पता ही कि मैं Unacademy पे भी पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy से के साथ भी जुड़ के हमारे साथ प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये जो नारा है ना अब की बार नब्बे के पार, तो इसको हमें कंप्लीट करना है। और ऐसे कौन-कौन से जो चैप्टर हैं जिसमें आपको सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, उस चैप्टर को मैं आप लोगों के सामने आज डिस्कशन करूंगा। और कौन-कौन ऐसे चैप्टर होते हैं जिसे हमें कॉन्सेप्ट के थ्रू ही सारी चीज़ों को पता चल जाता है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए किस किस आ, मतलब कौन-कौन चैप्टर जो है आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ती है। अगर आप उसकी प्रैक्टिस छोड़ दोगे तो आप वहाँ से दो चार नंबर जो है आपके कम आ सकते हैं। तो देखो, प्रैक्टिस के लिए मैं स्टार बना रहा हूँ। सबसे पहले आपको बहुत सारी प्रैक्टिस की ज़रूरत है एनालॉजी। जितना आप एनालॉजी को प्रैक्टिस करोगे, एनालॉजी जो है आपके साथ रहेगी। सीरीज, देखो एनालॉजी में भी बहुत सारे टाइप आते हैं, मैं आपको टाइप के बारे में डिस्कशन नहीं कर रहा हूं। एनालॉजी चैप्टर उठा लीजिएगा, एनालॉजी चैप्टर की प्रैक्टिस हमेशा करते रहें। अगर आपके पास एक दो बुक है तो सारे बुक से प्रैक्टिस लगा लीजिए एनालॉजी की। सीरीज में भी सेम आपके पास बहुत सारे टाइप आते हैं, तो सीरीज की भी प्रैक्टिस करनी है सबसे ज़्यादा। उसके बाद क्लासिफिकेशन की भी प्रैक्टिस करनी है और कोडिंग डिकोडिंग की प्रैक्टिस करनी है। देखो ये सारे जो होते हैं प्रैक्टिस वाले हैं, और एक यहाँ चैप्टर आपको नजर आ रहा है मिसिंग नंबर, ठीक है। ये ऐसे चैप्टर होते हैं जिसमें आपको बहुत सारी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके साथ जाने वाला है। और एक और चैप्टर है आपके पास यहाँ पे वेन डायग्राम। अगर आपने छह चैप्टर की प्रैक्टिस कर ली सबसे ज़्यादा, तो यकीन मानो भाई कई कई स्टेटों में यहाँ से पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, है ना। तो सीधे सीधे आप लोगों का काम हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आ जाते हैं। इसमें तो खैर दस क्वेश्चन तक आता है, बट ये ऐसे ऐसे चैप्टर हैं ना जिसमें पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन, दस दस क्वेश्चन भर भर के आते हैं। कहते हैं भैया भर के आए हैं, लेके जाओ और उठा के लेके चले जाओ, है ना। अगर फंसेगा तो 10 से 15 तक क्वेश्चन फंस जाएगा, और इसी में आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। जितना आप प्रैक्टिस कीजिएगा आपके साथ ही कोडिंग डिकोडिंग, एनालॉजी हो गया, सीरीज हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया, मिसिंग नंबर हो गया, तो ये सारे चैप्टर आपके साथ रहेंगे। प्रैक्टिस रोजाना कीजिए, आधे घंटे पढ़िए, एक घंटा पढ़िए, लेकिन प्रैक्टिस रोज कीजिए।
इन सब टॉपिकों की प्रैक्टिस करनी है। और मैं आप लोगों को यहाँ से कुछ टॉपिक को जो है बताता हूँ कि जिसको आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट सीखना है। कॉन्सेप्ट के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पे आ, सबसे पहले जो कॉन्सेप्ट है आपको मैं ये बता रहा हूँ, कॉन्सेप्ट आपको इसमें ये करना है मैथमेटिकल ऑपरेशन। इसमें अगर आप बोर्ड मास जानते हो ना तो आराम से इसके क्वेश्चन लगा लोगे। इसके भी क्वेश्चन अगर फंसेंगे तो पाँच क्वेश्चन डायरेक्ट देके जाएगा। बोर्ड मास हो गया आप लोगों का, ये आपको करना है, इसका कॉन्सेप्ट करना है, है ना, इसका आपको कॉन्सेप्ट करना है, ठीक है। डायरेक्शन भी सेम है, आप कॉन्सेप्ट जानते होगे कि कब कहाँ कैसे कैसे घूमना है तो डायरेक्शन भी लगा लोगे। रैंकिंग टेस्ट में भी आपको कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ेगी, कॉन्सेप्ट कीजिए, आपके यहाँ से भी नंबर फिक्स है, ठीक है। कैलेंडर और क्लॉक, यहाँ पे भी भैया कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट से डायरेक्ट क्वेश्चन आता है क्योंकि कैलेंडर में एक ही ट्रिक है जो मैंने बताया है, आप लोग उसको भी फॉलो कर सकते हैं या आप लोग जो जानते हैं उसको भी फॉलो कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो मैंने बताया है आप उसी की प्रैक्टिस करो, आप किसी और का भी जो जानते होगे वहां से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्लॉक, क्लॉक में भैया देखो सबसे ज़्यादा पूछता है एंगल, है ना, और एंगल वाला बस एक ही फॉर्मूला होता है, इलेवन अपॉन में टू एम इंटू में थ्री इंटू में एच, बस ये एंगल वाले फॉर्मूले हैं। एंगल वाले फॉर्मूले याद रखिए, आपका यहाँ से भी कॉन्सेप्ट से काम चल जाएगा, ठीक है। अब ब्लड रिलेशन, भाई ये भी कॉन्सेप्ट है भैया, ब्लड रिलेशन में भी कॉन्सेप्ट पूरा भर के हैं। स्टेटमेंट में देखो इसको भी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपकी, क्योंकि इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है। आपके पास स्टेटमेंट दिया रहेगा, उसी स्टेटमेंट्स के थ्रू आपको काम करना पड़ेगा। अर्थमेटिक रीजनिंग भाई ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये इसीलिए मैं इंपॉर्टेंट आपको ये बता रहा हूँ क्योंकि अर्थमेटिक रीजनिंग आपको स्टेज वन में अगर पाँच से दस क्वेश्चन दे रहा है तो सेम ये अर्थमेटिक रीजनिंग भैया स्टेज टू में बता दूं आप लोगों को, स्टेज टू में ये कम से कम आपको दे के जाएगा दस प्लस क्वेश्चन, और यहीं से बनता है स्कोर। अगर आप इसको अर्थमेटिक रीजनिंग को कर लोगे अच्छे से तो आपका स्कोर मानो आपका बढ़िया से काम हो जाएगा, है ना। तो अर्थमेटिक आपकी स्टेज वन में पाँच से छः क्वेश्चन, बट स्टेज टू में दस प्लस क्वेश्चन आता है। सीटिंग अरेंजमेंट भी आपका ये कॉन्सेप्ट वाला काम है, कॉन्सेप्ट पढ़ लीजिए, आपका कहानी हो जाएगा। तो जिसको जिसको मैंने बताया है कि आपको प्रैक्टिस करनी है तो उन सब चैप्टरों की डेली प्रैक्टिस करें भाई, डेली प्रैक्टिस करें, रोजाना करें, दो क्वेश्चन लगाएं, पांच क्वेश्चन लगाएं, दस क्वेश्चन लगाएं, लेकिन डेली पढ़ें, डेली प्रैक्टिस करें, है ना। क्वेश्चन की अगर आप डेली प्रैक्टिस कर रहे हो, चैप्टर वाइज भी करो, अगर आपको कहीं से प्रीवियस ईयर मिल रहा है तो प्रीवियस ईयर लगाओ, लेकिन आप पढ़ो, है ना। डेली प्रैक्टिस की जरूरत है। ये जो भी मैंने चैप्टर आपको स्टार्टिंग में बताया है कि आपको इसमें प्रैक्टिस की जरूरत है, तो आप डेली इसको प्रैक्टिस करो, डेली आप इस चीज़ों को करो, जितने नए नए क्वेश्चन आप करोगे उतने आप लोगों के पास स्पीड बनता जाएगा। देखो इस सब में होता क्या है, आप जितने भी बुक से लगाओगे ना आपको अलग अलग कॉन्सेप्ट मिलेगा, अलग अलग क्वेश्चन मिलेंगे, उनकी अलग अलग क्वेश्चन की अगर जब आप प्रैक्टिस करोगे ना तब आपको पता चलेगा अरे ये तो मैंने उस वाले बुक में किया था बट इसमें तो ये इस तरीके से दे रखा है। तो ये जितने भी भैया मैंने बोला कि आपको क्या करना है, प्रैक्टिस वाले छः चैप्टर हैं, आप इनको कम से कम दिन में एक बार तो कर ही लो, है ना। कोई भी चैप्टर को करो, लेकिन दिन में आधे घंटे एक घंटे के लिए इन पे एक बार टाइम ज़रूर दे दो। जो आपने किया है उसी को एक बार रिवीजन कर लो, ज़रूरी नहीं है कि नए क्वेश्चन ही करना है, है ना। जो आपने प्रैक्टिस कर रखा है, जो आपके पास बुक है, उसी बुक से इसकी प्रैक्टिस कर लो, लेकिन इनको छोड़ना नहीं है। जिस दिन आपने इसको छोड़ दिया, एक दो दिन छोड़ दे, अगर यकीन नहीं आ रहा तो एक आध दो दिन छोड़ के देख लो, पता चल जाएगा आपको कि क्या होने वाला है यहाँ से। अगर आपने एक आध दो दिन भी इन सारे चैप्टरों को छोड़ दिया ना, फिर यकीन मानो आपको जो है ना अगले दिन ये दिक्कत कर जाएंगे। तो जो भी मैं क्वेश्चन आप लोगों को गोला गोला लगा दिया हूँ, सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, प्रैक्टिस कीजिए। मेरी क्लास जो है Unacademy के ऊपर सुबह ग्यारह बजे और रात को आठ बजे चलती है, तो आप इस क्लास को भी अटेंड कर सकते हैं। और नौ बजे तो यूट्यूब पे आता ही आता हूँ, तो नौ बजे यूट्यूब के साथ भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। I hope कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नई क्लास में नई वीडियो में, तब तक के लिए thanks दोस्तों।